उद्धव वनाम शिंते ये पूरा प्रक्रण अब सुप्रीम कोट पहुँच चुका है जी हाँ सुप्रीम कोट हम बात कर रही है महराष्ट में इन दिनों चले सियासी घमासान को लेकर टेजी से लगातार एक विवाद जो है वो सुर्खियों का कारण बन चुका है विवाद है शिवसेना का नाम और शिवसेना का चुनाव चिन जीहाँ धनुषबान पर अब सियासत शुरू हो चुकी है धनुषबान और तीर कमान पर सियासत गर्माती हुई नजर आ रही है तेजी से लगातार विपक्षी पाटिया एक दूसरे पर निशाना साध रही है एक नात शिंदे हो या फिर उद्धव ठाकरे दोनों एक दूसरे पर वार पलट वार करते हुए नजर आ रहे हैं दरसल समझाते हैं आपको कि आखिर ये पूरा मामला कहां से शुरू हुआ और मामला आखिर है क्या दरसल चुनाव आयोग का फैसला आ चुका है चुनाव आयोग ने शिवसेना का नाम और उसका चुनाव चिन एकनात शिंदे के नाम कर दिया है जी हाँ एकनाथ शिंदे महराष्ट के विधाता महराष्ट के मुख्या महराष्ट के सत्ता में अभी जो काबिज है वो है एकनाथ शिंदे महराष्ट के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जिनको लेकर लगातार सियासी घमसान मचा हुआ है पहले एकनाथ शिंदे ने उद्धव की गद्धी को अपना बनाया और अब बात आ गई है शिव सेना के चुनाव चिन की और नाम की जो अब चुनाव आयोग के फैसले के बाद उद्धव के नाम हो चुका है अब इसको लेकर सियासी उथल पुथल और सियासी घमासान का दौ और शुरू हो चुका है वहीं इसको लेकर अमित्षाहा यानि की गहराय मंत्री अमित्षाह के गहराय मंत्री अमित्षाह का बयान भी सामने आया उन्होंने चुनाव आयोग के फैसले को दूद का दूद और पानी का पानी बताया यानि की चुनाव आयोग की जिस तरीके से फैसला आया है उस पर अमिश शाहा ने समर्थन जारी किया है उन्होंने समर्थन दिखाते हुए इस फैसले को अपना पक्ष दिया है साथी साथ उन्होंने उद्धव पर भी निशाना सादा है वहीं इसको लेकर आज सांसद संजे राउत का बड़ा बयान सामने आया है संजे राउत ने इस पूरे प्रक्रण पर क्या टिपनी की है। एक नजर डालते हैं। शिव सनाशे चिन और नाम चिनने के लिए। ये मेरा प्राथमिक अंदाश है। इसे आप एफायर कहते हो फर्स इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। इस एफायर। ये मेरा एफायर है। ये निर्णाई खरिदा हुआ निर्णाई। दो हजार करोड का विवार आपका हो चुका है छे महिने में। शिप चिन और नाम के लिए। जो सरकार जो नेता जो विएमान लोगों का गूर। उद्धायक खरिदने के लिए 50-50 करोड का दाम लगाता है। शांसत खरिदने के लिए 100 करोड का बुली लगाता है। उद्धवगुड के सांसत संजयर राउत ने शिवसेना की चुनाव चिन और शिवसेना का नाम जिस तरीके से दिया गया है एक नात शिंदे को उस पर तंज कसते हुए इस पूरी प्रक्रिया पर उन्होंने निशाना साथते हुए इसमें करोडों का घोटाला बताया है उन्होंने इसको लेकर साफ तौर पर सपष्ट कर दिया है कि 2000 करोड रुपे में ये पूरी डील हुई है देखना दिल्चस्प है कि इस बयान के आने के बाद अब किस तरीके से सियासी दौर शुरू होगा फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर कल सुप्रीम कोर्ट में अरजिंट सुनुवाई होने की बाद सामने आ रही है फिल्हाल देखना दिल्चस्प होगा कि आने वाले समय में इस मामले से जुड़े क्या अपडेट सामने आते हैं फिल्हाल के लिए मुझे दीजे इजाज़त देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए जेके 24-7 इंचो